नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं DESI GURU और अब सेक्शन चालू है हमारा भारतीय दंड संहिता। इससे पहले वाले वीडियो में मैंने भारतीय दंड संहिता की सेक्शन वन से लेके ट्वेल्व तक को क्लियर किया था। बहुत ही शॉर्ट वीडियो, बहुत ही बेहतरीन ढंग से मैंने बताने की कोशिश की। यदि आप सभी ने वो वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ जाइए मेरे वीडियो सेक्शन में और उस वीडियो को आप प्ले प्लेलिस्ट से निकाल के आप देख लीजिए, ठीक है। तो आज की टॉपिक हम शुरू करते हैं सेक्शन थर्टीन से, जो कि बहुत ही कॉमन सी बातें हमें समझने की आवश्यकता है। सेक्शन थर्टीन जो है दोस्तों, ये उन्नीस सौ पचास ईस्वी के अधिनियम के बाद इसे निरस्त किया कर दिया गया था। सेक्शन थर्टीन क्वीन के बारे में एलिबरेट कर रहा था, उसको हटा दिया गया क्योंकि इसकी आवश्यकता अब हमारे संविधान को नहीं है। सेक्शन फोर्टीन की बात है सरकार का सेवक। ये सरकार का सेवक जो है जानना बहुत आवश्यक है। सरकार का सेवक शब्द सरकार के प्राधिकार के द्वारा या अधीन भारत के भीतर उस रूप में बने रहने दिए गए, नियुक्त किए गए या नियोजित किए गए किसी भी ऑफिसर या सेवक से। एक लाइन में आप समझ लें, सरकार का सेवक, मैं इन शॉर्ट बताना चाहता हूँ, जो भी व्यक्ति जो भी व्यक्ति सरकार कोई भी काम सरकार के लिए करता है और सरकार उसको पैसे देते हैं, वो सर्वेंट होता है, गवर्नमेंट सर्वेंट। समझ में आ रही है आपको? सरकार का सेवक सेक्शन फोर्टीन, यदि एक पुलिस ऑफिसर है तो वो सरकार का सेवक है। यदि किसी ठेकेदार को यदि सरकार ने अपॉइंट किया है किसी काम के लिए, तो उस जब तक उसका कॉन्ट्रैक्ट कंप्लीट नहीं होता है उस समय तक वो सरकार का सेवक होता है। सरकार का सेवक आपको समझ में आ गया। एक फिर से बता देता हूँ, यदि एक इंजीनियर है और वो प्राइवेट काम कर रहा है तो वो सरकार का सेवक नहीं है, भले ही वो सरकार का क्यों ना काम करे, क्योंकि पैसे उसे किसी और सेक्शन से मिलते हैं। तो जहाँ भी सरकार के लिए काम होता है और उसके बदले सरकार उसे पैसे देती है तो वो सरकार का सेवक कहलाता है। सेक्शन फोर्टीन एलिबरेट कर रहा है। Section fifteen British India, British India को नाइनटीन थर्टी सेवन के एक अध्यादेश में समाप्त कर दिया गया है, इसकी इसको ख़त्म कर दिया गया है। सेक्शन सेवनटीन जो है बताता है सरकार, सरकार है क्या, इसको बहुत ही बेहतरीन ढंग से समझाया गया है। यदि आप बी आर एक्ट सामने रखे हैं तो बहुत अच्छा है, एक एक पॉइंट को समझ में आएगा। सरकार शब्द केंद्रीय सरकार या किसी राज्य सरकार का द्योतक है। यहाँ कभी भी यदि सरकार की बात आती है, गवर्नमेंट की बात आती है, तो गवर्नमेंट या तो सेंट्रल हो सकता है या स्टेट हो सकता है। गवर्नमेंट मतलब गवर्नमेंट, गवर्नमेंट मतलब पूरी की पूरी जो शासन पद्धति का जो प्रमुख होता है, चाहे आप कोई भी ढंग से हो, किसी भी तरह से वो जो प्रमुख होता है। समझ में आई बात? तो गवर्नमेंट का अर्थ आप समझ गए हैं। गवर्नमेंट मतलब होता है या तो केंद्र से हो सकता है, केंद्र की सरकार या राज्य की सरकार, किसी भी तरह की सरकार को गवर्नमेंट से संबोधित किया जाता है।
सेक्शन 18 भारत। दोस्तों ये मेरे पास पुराना बेयर एक्ट है, इसीलिए इसमें जम्मू कश्मीर को छोड़ के पूरा भारत का वर्णन किया गया, लेकिन अब नए बेयर एक्ट में ये क्लियर किया गया है कि पूरा भारत, भारत का जो डिफिनेशन है जम्मू कश्मीर के साथ सभी क्षेत्र में जो पूरा क्षेत्र होता है वो भारत के श्रेणी में आता है। तो भारत का राज्य क्षेत्र मतलब पूर्ण जितने भी इनके केंद्र शासित प्रदेश हैं, राज्य हैं, ये सभी के सभी पूरा भारत के श्रेणी में आता है। ये पूरा का पूरा भारत कहलाएगा। सेक्शन 18। सेक्शन 19 जो है ये न्यायाधीश यानी कि जज। दोस्तों ये बात और इस पे बहुत सारी सवाल पूछा जाता है एग्जाम में, जज कौन होता है, जज नहीं नहीं जज है कौन, इसको कैसे पता करें जज कौन है। तो एक बात सीधी से जान लो, यहाँ बहुत सारे बेयर एक्ट में दिया हुआ है पॉइंट को, एक एक पॉइंट को समझाना और समझना बहुत जरूरी है। मैं एक, एक छोटी सी एग्जांपल देता हूँ, जज है कौन, तो जज वो व्यक्ति है जिसके फैसला पे चैलेंज यदि न करें तो वो अंतिम फैसला होगा। समझ रहे हैं, जज वो होता है जिसका फैसला जो, जो, जो फैसला दे दिया, जजमेंट दे दिया और उस पर यदि चैलेंज ना हो तो वो फैसला अंतिम फैसला हो जाता है। जज के श्रेणी में एसडीओ नहीं आता है, एसडीएम नहीं आता है, डीएम नहीं आता है। ये बात हमेशा याद रखिएगा, जज वो व्यक्ति होता है जो जिसका फैसला अंतिम फैसला होता है। गांव का पंचायत भी जो फैसला देता है और उस फैसला पे यदि किसी को कोई समस्या नहीं होती है और वो अंतिम रूप से फैसला पारित हो जाता है तो उस पंचायत में बैठे सभी सदस्य जज या न्यायाधीश की श्रेणी में आने वाले लोग होते हैं। ठीक है दोस्तों, तो जज मतलब केवल वो जज नहीं जो अदालत में बैठते हैं, जज मतलब वो फैसला देने वाला है जो अंतिम आदेश हो।